Coat collar kurti बनाने के लिए मेरे पास ये फैब्रिक है और ये ढाई मीटर है। इस फैब्रिक का अर्ज जो है वो नॉर्मल फैब्रिक से थोड़ा ज़्यादा है। जैसे वेलवेट और सुनील का जो फैब्रिक रहता है उसका जो अर्ज रहता है वो बड़ा रहता है। ये जो फैब्रिक है ये वेलवेट नहीं है, ये फर वाला फैब्रिक है। इसे मैं अभी आपको पास से भी दिखाऊंगी। और जो इसका जो घेर आ रहा है वो वो 49 इंच आप देख सकते हो। इसी साइड से ही मैं कुर्ते की लेंथ लूँगी, मतलब 49 इंच लेंथ लेके हम इसी साइड से cutting करेंगे। इसका जो फैब्रिक है वो मैं आपको पास से दिखाती हूँ। इस पे जो बहुत बारीक बारीक फर है, ऐसी फर वाले ड्रेस अभी बाज़ार में भी मिल रहे हैं जिसमें एक टी शर्ट रहती है और पैजामा रहता है। उन पे जो फर रहती है वो थोड़ी बड़ी रहती है और इसकी जो फर है बहुत बारीक है। इसका जो फैब्रिक है वो एकदम बहुत सॉफ्ट है और जितना ये सॉफ्ट है उतना ही ये पहनने पर गर्म भी है। इसका जो फैब्रिक है जब हम ऐसे ऊपर की तरफ करते हैं तो ये फर जो है वो ऊपर की साइड हो जाती है और जैसे ही हम इसे ऐसे नीचे करते हैं तो एकदम ये प्लेन हो जाता है। जब ये फर ऊपर की साइड होती है तो कुछ इस टाइप से ये फैब्रिक दिखाई देता है। इसका जो फैब्रिक है वो प्लेन ज़्यादा अच्छा लगता है, तो मैं नेक की cutting जो है उस तरफ से करूँगी। दोनों साइड जो फर है उसका जो फेस है वो नीचे की साइड आएगा। जितना हमें घेर चाहिए उतना ही हम फैब्रिक को इस साइड से डबल फोल्ड करेंगे। हिप साइज़ 44 के अकॉर्डिंग मैंने 20 इंच घेर लिया है और फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लिया है। ये A line kurti है, इसका घेर हम नॉर्मल घेर से थोड़ा ज़्यादा रखेंगे। पहले हम सिर्फ बैक साइड की cutting करेंगे और उसके बाद हम फ्रंट साइड की cutting करेंगे। <clears throat> तीरा जो है वो मैंने सेवन इंच लिया है, हाफ इंच कम लिया है क्योंकि ये फैब्रिक जो है वो स्ट्रेचेबल है। नेक विथ के लिए मैंने टू एंड हाफ पे मार्क लगाया है। आर्म होल मैंने सेवन इंच लिया है और यहाँ से हाफ इंच से थोड़ा सा ज़्यादा मैं काट डालूँगी। सेवन एंड हाफ पे मैंने वेस्ट के लिए मार्क लगाया है और हिप के लिए मैंने सिक्सटीन इंच पे मार्क लगाया है। बस्ट के लिए मैंने टेन इंच लिया है। वेस्ट के लिए मैंने एट एंड हाफ इंच पे मार्क लगाया है और हिप के लिए मैंने इलेवन इंच पर मार्क लगाया है। तीनों मार्क को मैंने मिला दिया है। यहाँ से हम डेढ़ या दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए हम इंची टेप को नीचे तिरछा मिलाएंगे।
तो मार्क मैंने लगा दिए हैं। सबसे नीचे की साइड यहाँ से हम ढाई तीन इंच की कटिंग करेंगे। इससे साइड के जो कॉर्नर है वो नहीं निकलेंगे। आर्म होल को शेप देते हुए अब हम यहाँ से कटिंग करेंगे। मार्क के अकॉर्डिंग कटिंग मैंने कर ली है। बाकी बचे फैब्रिक में से अब हम फ्रंट साइड की कटिंग करेंगे। फ्रंट पार्ट कटिंग के लिए मैंने फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लिया है। अब इस बैक पार्ट को मैं इस फ्रंट साइड पे रखकर सेट करूँगी। बैक पार्ट को मैंने फ्रंट पार्ट पे रख के अच्छे से सेट कर लिया है। फ्रंट साइड को मैंने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है। इतना ये सिलाई में जाएगा क्योंकि यहाँ पे मेरे को सेंटर में स्ट्रिप लगाकर अंदर की साइड फोल्ड करना है। यहाँ पे आप दो से ढाई इंच तक मार्जिन ले सकते हो और बाद में उसको अंदर साइड फोल्ड करके नेक तैयार कर सकते हो। जी फैब्रिक बहुत कम है इसलिए मैंने हाफ इंच ही मार्जिन लिया है। तो यहाँ पे मैं अलग से स्ट्रिप अटैच करूँगी और उसे अंदर की साइड फोल्ड करूँगी। तो अब मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग भी कर लेती हूँ। फ्रंट पार्ट की कटिंग मैंने कर ली है। अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। स्लीव्स की कटिंग मैंने कर दी है। लेंथ मैंने ट्वेंटी एंड हाफ इंच ली है। वैसे लेंथ मेरे को ट्वेंटी टू इंच चाहिए थी, लेकिन फैब्रिक कम था इसलिए लेंथ जो है इतनी ही निकल पाई है। स्लीव्स का बॉटम मैंने फोर इंच लिया है और एक्स्ट्रा मार्जिन देते हुए कटिंग कर ली है। तो अभी हम सबसे पहले फ्रंट नेक स्टिच करेंगे। तो इसके लिए हम फ्रंट पार्ट को सेंटर में से कट करेंगे। सेंटर को कट करने के बाद अब हम नेक के लिए मार्क लगाएंगे। नेक विड्थ के लिए मैंने टू एंड हाफ पे मार्क लगाया है। जो मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था हाफ इंच का, उसको छोड़ते हुए मैंने टू एंड हाफ पे मार्क लगाया है। और जो लेंथ है वो मैंने थ्री इंच से थोड़ी सी ज़्यादा ली है। हाफ इंच ऊपर से सिलाई में जाएगा। तो यहाँ से हम राउंड शेप देते हुए नेक की कटिंग करेंगे। कॉलर लगाने के लिए नेक की कटिंग मैंने कर ली है, लेकिन जो नेक डीप है वो मैंने एट इंच लिया है। कुर्ते को मैंने सीधा करके सेट कर लिया है। इस पे हमें डेढ़ दो इंच की स्ट्रिप कटिंग करके लगाना है और उसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। स्ट्रिप लगाने के लिए मैंने ये फैब्रिक लिया है। ये स्ट्रिप मैं नीचे से ऊपर तक लगाऊंगी, ऊपर से ये थोड़ी सी ब्रॉड रहेगी। तो इस फैब्रिक को हम पहले नेक पे अच्छे से सेट कर लेते हैं, उसके बाद कटिंग करेंगे। फैब्रिक को मैंने अच्छे से नेक पे सेट कर लिया है। अब यहाँ से हम राउंड शेप देंगे।
अब नीचे की राउंड शेप के अकॉर्डिंग मैंने ऊपर भी ये शेप दे दी है और यहाँ से मैंने ये शोल्डर तक का फैब्रिक लिया है। और बाद में जब ये स्ट्रिप हम अंदर की साइड पलटाएंगे तो यहाँ ये जो फैब्रिक है शोल्डर के साथ अटैच हो जाएगा। शोल्डर से इसे हम वी शेप देते हुए नीचे की साइड ले आएंगे और यहाँ से मैंने डेढ़ इंच लिया है और नीचे तक हम ये ले आएंगे। कॉलर पे हम ये ब्रॉड फैब्रिक इसलिए अटैच कर रहे हैं क्योंकि जब हम कॉलर को फोल्ड करेंगे तो हमें ये उल्टी साइड दिखाई नहीं देगी, इसकी जगह हमें ये फैब्रिक दिखाई देगा, इसकी सीधी साइड दिखाई देगी। तो अब मैं यहाँ से cutting कर लेती हूँ। तो स्ट्रिप की cutting मैंने कर ली है। अब मैं इसे यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करूँगी और नीचे तक सिलाई लगाऊंगी। ये मार्क मैंने दो इंच पर लगाया है और यहाँ से ये इतना जो फैब्रिक है वो सिलाई में जाएगा। ये पूरी सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ पे कट लगाएंगे और इस स्ट्रिप को अंदर की साइड पलटा देंगे। अभी मैं ये सिलाई लगाने के बाद आपको दिखाती हूँ। तो एक पैर की सिलाई मैंने लगा दी है और अब नेक पे यहाँ से हमने सिलाई शुरू की थी, यहाँ पे हम हल्का कट लगाएंगे। कट लगाने के बाद हम इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देते हैं। तो स्ट्रिप को मैंने अंदर की साइड पलट दिया है और कट लगाने से देखिए ये फैब्रिक ऐसे निकल कर आ गया है बाहर। बैक साइड से दिखाती हूँ मैं आपको। अब कट से हम सिलाई लगा देंगे शोल्डर तक। तो ये जो फैब्रिक है जो हमने पीछे की साइड फोल्ड किया था तो वो हिलेगा नहीं। तो अब मैं यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लेती हूँ। तो पीछे की साइड हमने फैब्रिक अटैच कर दिया है। अब जब ये कॉर्नर जो है इस तरीके से फोल्ड होगा तो ये जो हमने ये फैब्रिक लगाया था यही हमें यहाँ पर दिखाई देगा। इसी कारण से हमने ये फैब्रिक पीछे अटैच किया है। तो एक साइड तो तैयार हो गई है, अब हमें दूसरी साइड तैयार करना है। जैसे हमने यहाँ पर फैब्रिक अटैच किया था पीछे की साइड, सेम ऐसे ही हम यहाँ पर यहाँ पर भी फैब्रिक अटैच करेंगे। तो मार्क मैंने लगा लिए हैं। अब सेम मैं इसी तरीके से cutting करूँगी इधर भी और ये फैब्रिक अटैच करके पीछे की साइड पलट दूँगी। ये साइड भी मैं तैयार करने के बाद आपको दिखाती हूँ। तो दोनों साइड मैंने तैयार कर ली है। इसके नीचे के साइड स्ट्रिप को आप फोल्ड करके सिलाई भी लगा सकते हो और तुरपाई भी कर सकते हो। मैं इस पे पूरा कुर्ता तैयार होने के बाद तुरपाई करूँगी, इससे जो सिलाई की जो लाइंस हैं वो दिखाई नहीं देंगी। अब मैं इस साइड को दूसरी साइड के ऊपर रखूँगी, सिर्फ हाफ इंच तक ही ऊपर रखूँगी। इसे मैंने सिर्फ हाफ इंच ही ऊपर रखा है। <clears throat> फ्रंट पार्ट की कटिंग के समय हमने हाफ इंच ही एक्स्ट्रा लिया था। फैब्रिक बहुत कम था इसलिए मैं फैब्रिक को ज़्यादा आगे नहीं बढ़ा पाई थी, इसलिए मैं बहुत कम फैब्रिक इसके ऊपर रखूँगी, इससे फिटिंग में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आप फ्रंट साइड का फैब्रिक जो है वो एक डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेते हो तो इसको भी आप एक डेढ़ इंच तक आगे बढ़ा सकते हो। फैब्रिक को ऊपर सेट करने के बाद हम नेक ब्रॉड चेक कर लेते हैं कि ये कम तो नहीं हो गया। तो नेक ब्रॉड देखिए फाइव इंच है, ढाई इंच पर हमने नेक की कटिंग की थी तो अभी वो फाइव इंच है टोटल। अगर ये कम होता तो हमको दोनों साइड थोड़ी गुलाई देना पड़ता। अब नेक की जो लेंथ है मैंने एट एंड हाफ ली है और ऊपर से हाफ इंच मैंने सिलाई के लिए छोड़ा है और बाकी जो नीचे का जो फैब्रिक है उसे हम ये दोनों पल्लों को हम सुई धागे से स्टिच कर देंगे नीचे तक। नेक की जो लेंथ है वो मैंने एट एंड हाफ ली है। जब जो कॉर्नर हम ऐसे फोल्ड करेंगे तो ये अपने आप सेवन एंड हाफ तक आ जाएगी लेंथ। और यहाँ पे बटन लगाते समय भी आप लेंथ कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब मैं सुई धागे से नीचे तक इसे स्टिच करूँगी। आप चाहो तो यहाँ पे बड़े बखिए से सिलाई भी लगा सकते हो, पर ये फैब्रिक मोटा है। अगर इसकी जगह कॉटन का फैब्रिक होता तो मैं यहाँ पे बड़े बखिए से सिलाई लगा लेती। तो अभी मैं इसे सुई धागे से स्टिच कर लेती हूँ। दोनों पल्लों को मैंने एक साथ स्टिच कर दिया है। अब हम इसे बहुत इजी हैंडल कर सकते हैं। इसे सिंपल कुर्ते की तरह अब स्टिच करेंगे। तो अभी हम फ्रंट और बैक पार्ट दोनों के शोल्डर अटैच कर लेते हैं। शोल्डर अटैच करने से पहले मैं ये बैक साइड पे हाफ इंच की काट डालूँगी और स्लीव्स पर भी मैं फ्रंट साइड पे ये काट डालूँगी और उसके बाद शोल्डर अटैच करूँगी। स्लीव्स पर मैंने काट डाल दी है और बैक साइड पे भी मैंने ये काट डाल दी है। तो अभी हम ये शोल्डर दोनों को ही अटैच कर लेते हैं। शोल्डर अटैच करने के बाद कुर्ते को मैंने सीधा कर लिया है। अभी हम कॉलर की कटिंग करेंगे। कॉलर का जो नाप है वो हम यहाँ से लेना शुरू करेंगे, इस कट से दूसरी साइड जो कट है वहाँ तक। तो इंची टेप को पूरा घुमाते हुए मैं कॉलर का नाप लूँगी और फैब्रिक को हम बिल्कुल भी स्ट्रेच नहीं करेंगे।
तो ये कॉलर जो है वो फिफ्टीन इंच तक आ रही है। एक दो बार आप इंची टेप को घुमाते हुए कॉलर की लेंथ ज़रूर चेक कर लें, कई बार ये थोड़ी कम ज़्यादा हो जाती है। कॉलर की जो लेंथ है वो फिफ्टीन इंच है। फिफ्टीन इंच मैंने कॉलर के लिए लिया है, तो मैंने फिफ्टीन एंड हाफ इंच लिया है। हाफ इंच मैंने सिलाई के लिए लिया है। और कॉलर की जो विथ है वो मैंने तीन इंच ली है। अब इसे हम डबल फोल्ड कर देते हैं। अब ओपन साइड से हम एक इंच की गुलाई देंगे। तो अब हम cutting कर लेते हैं। ये जो साइड है जिसे मैं शेप दे रही हूँ, इसी साइड को हम नेक के साथ अटैच करेंगे। ये साइड नीचे की साइड आएगी। ये जो गुलाई वाली साइड है इसे हम नेक के साथ अटैच करेंगे। तो कुछ इस तरीके से इसकी शेप आएगी। अब इस कॉलर के दोनों साइड हम फैब्रिक अटैच करेंगे। कॉलर की cutting के लिए मैंने ये डबल फैब्रिक लिया है। सबसे पहले हम ये गुलाई वाली साइड जो है उस पर ऐसे ये फैब्रिक को फोल्ड करेंगे। यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे और उसके बाद हम ये कॉर्नर वाली सिलाई लगाएंगे। तो पहले मैं ये सिलाई लगा लेती हूँ। तो ये दोनों सिलाई मैंने लगा ली है और जितना भी ये एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको अभी हमें कट करना है। यहाँ से भी हम ये एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे और उतना ही फैब्रिक छोड़ेंगे जितना हम सिलाई में दे सकते हैं। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करने के बाद कॉलर को सीधा कर लेते हैं। अब ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम यहाँ से स्टिच करना शुरू करेंगे और पूरा घुमाते हुए यहाँ तक स्टिच करेंगे, ये दूसरे कट तक। यहाँ से स्टिच करने के बाद ये जो बुकरम वाली साइड है वो अंदर की तरफ जाएगी ऐसे, और पूरा नेक तैयार होने के बाद इसे हम बाहर की तरफ ऐसे पलटा देंगे। तो मैं ये पूरी सिलाई लगाने के बाद आपको दिखाती हूँ। तो ये पूरी सिलाई मैंने लगा दी है। तो बुकरम वाली साइड आप देख सकते हो कि अंदर की तरफ चली गई है।
पूरा कुर्ता तैयार होने के बाद हम इसे बाहर की तरफ फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो ये बुकरम वाली जो साइड है वो बाहर की तरफ आ जाएगी। अब ये जो अंदर की साइड की सिलाई बची है, इसे हम ये जो फैब्रिक निकला हुआ है इसे अंदर की तरफ करते जाएंगे और ऊपर से सिलाई लगाते जाएंगे। यहाँ से सिलाई लगाने के बाद अब हम इसे बाहर की तरफ फोल्ड करेंगे। इस तरीके से इसकी शेप आएगी। मैं इसे अच्छे से सेट करने के बाद आपको दिखाती हूँ। कॉलर को मैंने अच्छे से सेट कर दिया है और यहाँ से आप अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हो। यहाँ से डीप भी कर सकते हो और इस, इसे सेट करके आप यहाँ से कम भी कर सकते हो। कॉलर अटैच करने के बाद कुर्ते में ज़्यादा कुछ बचा नहीं है, सिर्फ हमें अब स्लीव्स अटैच करना है और साइड की जो फिटिंग की सिलाई है उसे लगाना है और कुर्ता कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी पहले मैं स्लीव्स अटैच कर लेती हूँ। कॉलर cutting के बाद कुछ फैब्रिक बच गया था, उसकी मैंने ये cutting कर ली है। अब इस, इस फैब्रिक को मैं डबल फोल्ड करूँगी और स्लीव्स के नीचे कफ के जैसे अटैच करूँगी। इससे स्लीव्स की लेंथ एक दो इंच और बढ़ जाएगी। स्लीव्स के नीचे मैंने फैब्रिक अटैच कर लिया है और फ्रंट साइड ये शेप भी दे दी है। अब मैं उल्टी साइड से ये दोनों स्लीव्स अटैच करूँगी। स्लीव्स अटैच करने के बाद फिटिंग की सिलाई लगाना है। इसके लिए हम बटन पट्टी का सेंटर करते हुए मार्क लगाएंगे। कमर से भी मैंने एट इंच लिया है। यहाँ पे मैं बटन लगाऊंगी, वहाँ से मैंने सेंटर लिया है। मैंने सिर्फ बस्ट पे और वेस्ट पे मार्क लगाया है। यहाँ से हम सिलाई को कम करते हुए नीचे की साइड ले आएंगे। दोनों साइड फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद नीचे की साइड जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक निकलेगा उसकी हम cutting कर देंगे। cutting के बाद हम घेर को फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। इसे हम डबल फोल्ड नहीं करेंगे, इससे जो फैब्रिक है मोटा हो जाएगा और लेंथ भी थोड़ी कम हो जाएगी। इसे हम सिंगल फोल्ड करेंगे क्योंकि इसके धागे वगैरह कुछ नहीं निकलते। स्लीव्स का बॉटम भी मैं फोर इंच रखकर सिलाई लगाऊंगी। तो अब मैं ये कुर्ता पूरा कंप्लीट होने के बाद आपको दिखाती हूँ। पूरा कुर्ता मैंने कंप्लीट कर लिया है।
नीचे की साइड में इसे यहाँ तक ओपन रखूँगी। यहाँ पे मैं बटन लगा दूँगी। कुर्ते के सेंटर में मैं ये ब्लैक कलर के बटन लगाऊँगी। इन बटन को आप थोड़ा थोड़ा गैप देते हुए लगा सकते हैं। बटन लगाने के बाद कुर्ते का लुक कुछ ऐसा रहेगा। अभी ये बटन मैंने लगाए नहीं है, सिर्फ ऊपर रखे ही हैं। बाकी जो चार बटन बचे हैं उसे हम स्लीव्स पर लगा सकते हैं। स्लीव्स पर भी मैं कुछ इस तरीके से बटन लगाऊंगी। पूरे कुर्ते की फाइनल लुक आप देख सकते हो।
इसे आप ब्लैक कलर की जीन्स के साथ वेयर कर सकते हो, ब्लैक कलर के प्लाजो के साथ वेयर कर सकते हो। ये एकदम कोट की लुक देगा। और अगर आप इसे फ्रंट स्लिट कुर्ते की तरह पहनना चाहते हो तो आप इसके साथ लेगी और दुपट्टा कैरी कर सकते हो।